कि इतने लोग ऐसे हैं जो इस क्लास को इसलिए ले रहे हैं कि जितना सीख चुके थे आप आप उससे आगे बढ़ेंगे क्लास नहीं ले पाए थे लेकिन क्या आपने रिवाइच किया या नहीं किया या आपको मालूम होगा और जिन लोगों ने रिवाइच किया है उनके लिए आज की क्लास बहुत ही इजी सी हो सकती है क्योंकि जितने चीज हमने पढ़ ली थी अब उनका एक निच्छोड यहां पर यूज होगा उनका एक निच्छोड यहां पर यूज होना है ठीक है और तो लास्ट क्लास हमने करी थी उसमें हमने डिसकस किया था प्राइम सी रीच का कौन सा मैथट है सेजनल वेरिएशन के लिए उसके एलिमिनेशन करने थे हमें हाईयर और लोवर एलिमिनेशन करने के लिए रेशियो टू मूविंग एवरेज मैथड को हमने अड़प्ट किया था ठीक है और इस मैथड में काफी कुछ हम बता चुके थे लेकिन एक जनल रिवीजन हम इसमें थ्वासर करेंगे और उसको रिवीजन को करने के लिए सबसे पहला स्टेप क्या है आपका जो कुष्चन है उसको वर्टिकल फॉर्म में लिखना अपने कुष्चन को क्या करना सबसे पहले वर्टिकल फॉर्म में लिखना तो हमारा जो कुष्चन था यह जो टेबल था उसको वर्टिकल यह जो टेबल दिया हुआ है उसको इस टेपल में नीचे कुछ लिखा हुआ है लिखा एड टो एड टोटल वेलु फॉर आल दे फॉर्टर आफ दे फॉर्स्ट येर नहीं मैंने आप से पूछा इस टेप में क्या लिखा हुआ है कम्प्यूट सीजनल इंडेक्स सीजनल इंडेक्स को कम्प्यूट करने के लिए यह जो ABCD लिखे हुए न आपको यहां कुछ नहीं पढ़ने सीधे जहां हमारा कुश्चन हुआ है वहां समझने सबसे पहले आपने डेटा को वर्टिकल लिखा वर्टिकल लिखने के बाद क्या किया एवरी फोर डेटा को एड करके यहां लिख दिया फिर उसके बाद नेक्स फोर डेटा को यहां लिख दिया उसके बाद नेक्स फोर डेटा को एड करते रहे और यहां पर लिखते चले गए, उसके बाद उसको divide 4 किया, सारे data को divide 4 किया, उसके बाद इन दोनों का average यहां लिख दिया, next 2 का यहां, next 2 का यहां, यह process करा, और उसके बाद यहां पर, जो है ratio निकाला, और ratio में क्या था, actual upon average, actual upon average into 100 किया, यह जो step 4 में आया आपका, इसको आपने, यह means हैं आपके, अगर मैं बात करूँ, यह step 4 में क्या आए, तो step 4 में यह आपके means आए, और means को आपने, आपने compare किया है, अपने original values से, और यह जो values आई हैं सारी, इन values को आपने horizontal table पर लिखा किया, horizontal table पर आपने क्या किया, quarter one quarter two में कुछ नहीं था, तो इसलिए 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, यह आपके पास कोई data नहीं थे, यह data आपके पास नहीं थे, तो जब आपके पास यह data नहीं थे, तो आपने क्या किया, इन data में से minimum और maximum को remove करके, उनका again फिर आपने क्या निकाला, average निकाला, और यह जो average निकाला, इस average का एक name दिया, जिसका नाम हमने रखा, सब्सक्राइब करते हैं इसलिए करते हैं अगर आपके पास दस लोग हैं दस परसन खड़ें लाइन से एक बहुत चोटी हाइट का एक बहुत बड़ी हाइट का है उनको हटा दो और बागी का एवरेज निकालो ऐसा कह लिए कि कुछ केसिस को हटाने के लिए के लिए कि एकस P filtration केसिस को करने के लिए आसा मौडिफाइड मींस जो आया उसको अध onu क्या किससे देख रहे हैं कि आपका मसं क्नम किद्धा है 1984 जब भी मोर धान फॉर हंडे है इत मेंस यह सारी वैल्दि और और डाועन हो करे क्या बनाइंगी 400 बनाएंगे तो यह जो फैक्टर है यह वाला इसको बोलते हैं एड्जिस्टिंग कॉंस्टेंट क्या है एड्जिस्टिंग कॉंस्टेंट और यह जो एड्जिस्टिंग कॉंस्टेंट बनता है वह बनता है मौडिफाइड मीन्स टू बेस हंड़िट मींस मारे यह थे इनका सम इतना आया अपॉल बेस जो है बेसे कितना है वादा उसको बेस में हंडेड में बेस में कनवर्ट करना हैं अपने करने का मत्तब यह है कि आप इन फिगर्स को डाउन करेंगे क्योंकि यह फिगर ओलेडी जादा है तो यहां पर कॉमन सेंस यह इस्तिमाल करना जब भी आप यह काम करेंगे तो आपकी वैल्यू का जो फैक्टर है यहां पर पॉइंट नाइन एट आने का मतलब है यह आपकी वैल्यू को थोड़ा सा छोटा कर कर देगा और अगर यहां पर वन पॉइंट सम्थिंग आता तो यह आपकी वैल्यू को बढ़ा देता फिर आपका अगेन इनका सम फोर हंड़ेड नहीं आता इनू नीटू में चलके मेरे उपर चलना लगजा यह कुभी कहा जा रहा है कि वापू पास जा रहा हूँ सार यह सम्थ सुनके कोई रो रहा है मैं तो एनलाइज किया वो हसी जैसी भी थी और रोने जैसा वी ता ऐसा भी हो सकता ऐसा लगणा हो कि इतना ही से करना है सब्सक्राइब कि अगर आएगा तो फाइव मार्ट से कभी आएगा नहीं अभी आपको एक बात बटाओं मैं बार बार आपसे जब कल मैंने क्लास किया था पाला जी के सबको मत कीजिएगा सर अब यह समस्या यारी है पाला जी के प्लीज माइक सब्सक्राइब कर लीजिए तो फिर रूटीन सेट अप हो जाता है ठीक कह रहे हैं मैं माइक म्यूट कर रहा हूं सर यह एक बार दुबारा बता देंगे सर्थ अब हैं वह बता दूँगा मैं बाला बता दूगा लेकिन सुनिए चलो अभी सुनिए मैं कहां पर था हां यह एक बात आई थी अभी कि आपने पूछा कि सर्थ यह कितने काएगा मैंने वह लाएगा तो फाई मार्स काएगा एक बात हो लेकिन अभी मैं फिर आपको बताऊं कि जो आपका question आएगा सायद उसमें यह वाली exercise नहीं कराएगा लेकिन यहां से आगे कि exercise करा सकता हो means वो ऐसा कह सकता है आपसे कि modified means यह है तो seasonal index बताईए तो जो modified means दिये होंगे उनको 400 से compare करने के बाद आपो करेंगे ठीक है अच्छा suppose कीजिए यह question 3 season का होता किसका होता 3 season का अभी तो यह quarter 4 quarter है न अगर 3 का होता तो आप किस से compare करते 300 से अगर आपके पास 3 data होते हैं तो आप 300 से cover करते हैं और आपके पास 4 data है तो किस से compare करेंगे 400 से means season कितने हैं तो यहां पर 4 quarter में break किया हुआ है अगर question में 3 season की बात होगी तो आपके पास 3 modified means आएंगे उनको आप 300 से compare करेंगे और जो यह compare करेंगे compare करने के बाद आपका जो यह factor निकल के आया है यह factor इस factor को आप क्या करेंगे इस आपके modified means से multiply करेंगे यानि modified means into adjusting constant तो जो value आएगी उनका sum फिर 400 या 300 जो भी कुछ होगा और यह जो आया है इसी को हम seasonal index बोलते हैं जो की equal to कितना आता है 400 ठीक है उसी को हम क्या बोलते है seasonal index दूसरा मैंने आपको बोलता एक formula वो करने के लिए उस formula में क्या था कि जो आपकी value है जो actual value है actual value जो है equal to होती है estimated या इसी को हम क्या बोलते है डी seasonalized ठीक है actual को हम बोलते है seasonalized actual हमेशा seasonalized होती है क्योंकि actual जो figure आती है उसमें season का effect है तो estimated या डी seasonalized into SI seasonal index यूज करके हम अपने data को convert कर सकते हैं तो आपका जो five marks का question है वो यह रहा अगर आ गया तो जैसे यह है question जड़ा इस question पे सब लोग concentrate हो जाएं इस question पे सब लोग concentrate हो जाएं क्योंकि अगर five marks का आया तो ऐसा भी same question आ सकता है और इस question में same question में अगर आएगा तो ऐसा पूसकता है कि आपका modified means is given like this यह है यह modified means है वो लंबी सी exercise करने के बाद आया है और इनका sum यह है तो आप देखिए इस बार sum आपका low है तो आपको इस सारी value क्या करनी है हाई करनी है और हाई कैसे आएंगी जब आपका value 1 से ज़्यादा होगा उसी की multiplication से यह value हाई होगी तो आप देखेंगे कि जब हमने इस adjusting factor या adjusting constant को यूज किया किसी के साथ भी 94.45 into 1.0064 तो value आगया हमारा यह ऐसा ही second में यूज किया तो यह आगया थर्ड में यूज किया और फोर्थ में यूज किया तो यह हमारे क्या बन गए सीजनल इंडिस या सीजनल इंडेक्स ठीक है आप यहां फॉर्मूला दिया हुआ देखें फॉर्मूले में क्या दिया हुआ है डीसी करें है थिटिकल टो एक्टूल सेजक्स इंडेक्स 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 तो यहां पर यह फ्रमीले में मिस्टिक है फॉर्मूला होगा और एक्टूल अप следующ SI upon 100 ठीक है तो अगर हम इसको formula को define करेंगे तो जो हम लोग ने बार बार सीखाया वो क्या है D-seasonalize into seasonal index upon 100 is equal to seasonal बोलिए बात समझ में आई किसी के नो तरू सब्जेक्टिव नहीं objective चाहूंगा कहाँ पर समझ में नहीं आया मेरे को points से बताईए मॉडिफाइड मीन जो यहां पर है मॉडिफाइड मीन तो extreme and lowest जो होता है highest and lowest उस दोनों को छोड़के middle दोनों को लिया जाता है यहां पर दो middle को एक करके ठीक है ठीक है एक सेकेंद यहां पर आपका मिडिल हाइस लुएस्ट और एवरेस्स अब को छोड़के final फिगर ले रखा है और यह final फिगर वो है जब आपका यहां देखीगा स्क्रीन पर आपको ध्यान होगा एक टेबिल हमारी यह यूज हुई थी उसमें ने क्या ता दो बेल्यों नहीं थी फिर फॉर वैल्यू थी फिर फॉर लीडु फोर वैली ने तो इसके बाद का आंसर है इंग ऑजा अ कि वह वह है मैं अपनाना चाहूंगा यहां पर 18 and 15 18 सबसे बड़ा है और 15 सबसे चोटा है इस दोनों को छोड़ देना है बागी जो तीन है यहां नहीं नहीं hold करिए hold करिए और modified means निकालने के लिए आपको बहुत बड़ी exercise करनी पड़ती है तब यह 94.45 आएगा कौन सी exercise करनी पड़ेगी आपको यह complete exercise करनी पड़ेगी जो सामने लेकिन इस question में उसने क्या दे दिया आपको इतना आपको नहीं निकालना पड़ा आपको सीधे सीधे इसके बाद का result दे दिया है मगर यहां पर तो modified mean जो आया है दोनों को add करके एक स्क्रिंग दोनों को छोड़के दोनों को add करके divided by two करके आया है 89 और 93 प्लस 5 को add करके तू डिवाइड बाइड बाइट कर देने से वह की वान आया है ठीक है ठीक है वही तरीका अगर वहां पर apply किया जाए तो वह तो यह वाला टेबल जो स्टेप 4 के बाद कर दिख रहा है और वह जो है वह टेबल वह टेबल ही है औरिजिनल टेबल यह जो है यह sales per quarter original है इस टेबल को वह सारे step करने के बाद यह जो आता modified means वह उसने given कर दिया क्या कर दिया आपको जो आप पूछ रहे हैं वह exercise भी होने के बाद यह आया है और यह exercise आप इस में से करना चाहरें तो गलत है यह तो हमारा original data है अभी समझा मैं मैं समझा कि step five में जो आया है तो यह बाला है ठीक है सब्सक्राइब टेटा है सब्सक्राइब करने हैं तो थोड़ा सा एक बार सब्सक्राइब मेरा एक क्वेश्चन है जिसको मैंने अभी अपने दिमाग में सॉल्व किया और बहुत बड़ी एक्सराइज करने के बाद एंटर का बटन दबाया तो मिर पार कुछ मॉडिफाइड मीन्स आ गए यह मॉडिफाइड मीन्स आ गए तो आपको सबसे पहले इसको एड़ करना है एड़ कर लेते हैं कि आपको देखना है यह वैल्यू ज्यादा आया है कम आया ज्यादा आया तो आपको यह वाला वैल्यू क्या करना पड़ेगा कम करना होगा और यह कम तब होगा जब कितना इसको रिटमिने टर्म में तो जिछा कि अब इसमें क्या होगा देखो यहां पर अगर हम बात करें इसको फोर इंड़ से कम्पेर करेंगे इसको अपन फौर एंड़ कर दूं मैं थे तो ही वैल्यू मेरा मोर्दन क्या आएगा हमको चाहिए तो आप इसको टेक्टिकली समझने की कोशिश करें मैंचमेटिक्स में कई बार हमें कुछी समझ में नहीं आती हैं उसको सौट कर ढून लेते हैं कि आपका यह जो डिवीजन है इसमें आपका वैल्यू लेस्टन क्या आना है और वो तब आएगा जब हमारा डिनोमिनेटर बढ़ा होगा ठीक है तो इस वाले कुश्चन का यह वारा स्टेप तो गरत हो जाएगा यह वारा रहेगा और इसके एकॉर्डिंग हमारा एड़ जिस्टिंग कॉंसेंट कितना आएगा 09958 अब 0.9958 से इन सबका multiply करना है 0.9958 से multiply करना है 98.03 सेकंड क्या आएगा देवल वन एक्ट पॉइंट जिरो टू नेक्स्ट ट्रिपल वन एट फोर एट ट्रिपल वन एट फोर एट था सर तर्ड वाला एट फाइट अच्छा ट्रिपल वन एट फोर एट उनको तीनों को एट करिये ला इन फोर को एट करिये वो तो 400 आएगा मदला उसको क्रॉस्ट चेक हो गया ना मरा कि मॉडिफाइड मीन्स के बाद जो नेक्स्ट वाला स्टेप होता है इसको हम सीजनल इंडेक्स बोलते हैं यह सीजनल इंडेक्स का सम तो अगर फोर क्वाटर है तो देट मस्क भी 400 थिरी सीजन है देट मस्क भी 300 ठीक है अब कुश्चन ही आता है कुश्चन सुनिये गजरा वो पूछेगा आपसे कि क्वाटर वन में तू में या थ्री में किसी में भी एस्टीमेशन देगा अब मुझे बताना आप आपका मैनेजर कहता है कि जो सेल्स हैं वो क्वाटर थ्री में 38 होने वाली है यह एस्टीमेशन है एस्टीमेशन तो इसका एक्च्वल क्या बनेगा तो आप क्या करेंगे सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब करें लेकिन इसका सिंपल फॉर्मुला यह बना दिया ना मैंने तो थर्टी एट इंटू सीजनल इंडेक्स क्वार्टर सरी की बात करिए तो यह है इसमें 61.2 तो कितना हो जाएगा त्यक्राइब कितना हो जाएगा 23.256 तो एक कोशन यह हो गया अच्छा अगर मैं आपको फाइब मार्स का कोशन अभी आपके स्क्रीन पर दिखा दूँ तो सीखेंगे सब लोग सरी इसमें एक डाउट रह गया और conceptually समझना चाहते हैं तो concept formula इसका यह है कि जो आपका adjusting factor है sorry 400 upon modified means यह इसका formula है अब यहां पर आपका modified means कितना था तो आपको आपको यह समझना करना क्या है ठीक है अगर ऐसे उसको स्विधा होगा हर वक्त वह 400 हो या 300 हो वह उपर में रहेगा और जो आपका आया है वह नीचे आएगा ठीक है चलो five master question यह सामने रहा आपके स्क्रीन पर इसको रेशियो से निकलना है यह जो गिया है सिजनल इंडेक्स एक्टी फॉर इंटू फर्स्ट क्वाटर होगा तो 35 divided by total इसको एड़ करके ऐसा कुछ होगा नहीं यह वह नहीं है पहले कुछ और लोगो करने दीजिए आपने साथ पहले किया होगा आज ही देख रहा था सार इसको आज ही ट्राइक कर रहा था पांच मिट पहले चलिए देखते हैं देखो यह एक वर्ड लिखा हुआ है क्या और पॉर्कास्ट का मतलब इस्टिमेट इस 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 इनको आप समझने रटने की कोशिश करिया फॉर्कास्ट का मतलब इस्टिमेट इस्टिमेट का मतलब इस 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 अब आपको बोला जाएगा कि नेक्स्ट एयर में आपको प्रॉफिट थार्टी क्रॉर करना है आपको बोला गया तो थार्टी क्रॉर आपको पूरी एयर में करना है तो आपका क्वाटरली प्रॉफिट क्या होगा आड़े साथ करो दिवाइड वाइड वहर फूर फोर अच्छा आपका जो बैलेंसीट बनता है क्वाटरली प्यंडल क्या हरवार इतना ही आएगा नहीं वेरी करेगा उपर नीचे वेरी करेगा क्यों वेरी करता है आपका बिजिनस मार्क बी होता है सीजनल भी होता है कई सरे इस दो आपका भी बिजनेस जो है सेजन में सब्टेमबर से या मिड ऑक्टूबर से जनवरी तक काफी अच्छा रहता है फिर आगे मार्च में फिर और अच्छा होने की उम्मीद होती है ठीक है तो आपका ये डेटा जो estimated था D-seasonalized था इसको seasonalized किया जा सकता है अगर आप अपने branch का पिछले 5 year का quarterly profit को vertical रख लें ठीक है अपने branch का last 4 year का data quarterly vertical रख लें और उसमें ratio to moving average method लगा के क्या निकालने के बाद क्या निकालने क्या निकलेगा उसको एड करने के बाद को एड करने के बाद 400 को डिवाइड करने से adjusting constant निकलेगा उसी adjusting constant से जो figure आएगी modified means से वो क्या बन जाएगी और उस seasonal index का यूज करेंगे आप अपने estimated data पर तो आपका क्या निकल जाएगा कौन सा डेटा निकलेगा सीजनल इंडिक्स सीजनल लाइड ने ठीक है तो ऐसे ही एक फोरकास्ट हुआ है 84 करूर का तो उसने का सिंपल क्या करो आप 84 डिवाइड बाई पर यह सिड्वाइड यह सिघ्वाइड लेग्ण पर वट्रेटर यूग्या यानि 2121 2121 and 2120 एंड वर्वार वन क्वाटर तू वाटर थी और जैसे आपने यहां पर किया ठीक है उसने बोला आपका क्वार्टर वन का सीजनल इंडेक्स कितना है इन्टू 96 परसेंट जड़ा सारी फिगर्स पहले निकाल लीजिए कोई बोलेगा नहीं अभी करना है इन्टेट इन्टेट जड़ा जड़ा इन्टेट कोई जड़ा इन्टेट कर देट कि अ कि कि अ इस पुछ में सा करते चले गड़ी इस सब्सक्राइब कर दो बोले गाने और आप इसका एड़ करके देख लीजिए तो आप इसकी जादूगरी समझ पाए कुछ येस सर येस सर नहीं समझे सर हां बताते हैं जो आपने estimate किया था उसको हमने कहीं कंट्रा नहीं किया लेकिन हमने अपने estimate को quarterly जब break किया तो उसमें seasonal answer देने का कोशिस किया हमने अगर हम seasonal answer नहीं दे रहे थे तो हमारा answer क्या था चारो quarter के लिए 21 लेक्ट अगर आपने ये topic नहीं पढ़ा है तो आप भी अपने बॉस को यह बोलेंगे ठीक है अब आपको एक बात और बताएं आपको 96 की बात रही होगी कि regional office से budget आ गया तो वही budget था तो हमने अपने रिपोर्ट में पूरे साल का budget ब्रेक करके दे दिया लेकिन हमें बाद में realize हुआ कि नहीं सुरू के दो महीने तो ज्यादा कामी नहीं होता बैंक में एप्रेल में closing चला audit चला है टांसफर होने वाला प्रमोशन होने वाला है कौन पूछेगा हमें तो उससे क्या होता है वह एक्चुल डेटा वह होता नहीं है जो हम सोच रहे होते हैं सेम यहीं केस यहां पर है किसी मैनेजर ने बोला कि 21 लैक का सेल होगा ठीक है लेकिन उसने पुरानी डेटा से क्या क्योंक्यूशन कर रखा था कि सिजनल इंडेक्स इडेक्स क्योट कर रखा था उससे सीजनल इंडेक्स को उसने गिवड़िय कर दिया आपको देदिया और आप से 5 नमर नमर का नूमेरिकल क्या पूछा उसने जैसे चारो एर का सीजनलाइज देटा पूछ लिया एस्टीमेशन पूछ लिया कि इसीजनलाइज को सीजनलाइज पूछा तो अगर आप इनका यूज कर रहे हैं तो आप उसे आंसर देंगे क्वाटर टू में 20 क्वाटर थरी में 32 क्वाटर फोर में 25 और इडर सेवन ऐसे कर पूछ बोड़ेंगे इसको हम पर्सेंट क्यों किया पर्सेंट क्यों किया यह जो सीजनल इंडेसिस है वो उसके पर्सेंटेज कंपेरिजन में है कि बेसंडर इंसर वह चार सो है सम्ट नहीं तो तो शीजनल इंडेक्स का हमें सब फोर क्वाटर में चार सो ही आएगा इसका जो थर्टी फाइब पर्सेंट है वो यह कह रहा है कि इसकी वैल्यू रह जाएगी ऑनली थर्टी फाइब पर्सेंट जो आप सोच रहें तो यह जो फाइब मासा कुशन यह भी आ सकता जो आपके स्क्रीन पर है तो उसमें वह कॉटर वन का पूछ पहला कुशिंग दूसरा कॉटर टूपा तीसरा कॉटर तीगा चौथा कॉटर फोर का एक कुश्चिन कुछ और बना देगा तो काउटर पर क्या रहेगा या पूछ लेगा डी सीजनलाइज डेटा क्या रहेगा ऐसा कुछ भी पूछ सक पहले दिन यह कराया था इतना पास मुझे समझ में नहीं आया था आज समझ है आ जा गया चलो गुट अच्छा अब आप यह देखिए यह के कुश्चन दिया हुआ सामने फॉर्टीन नमर बुक का आपका लेट से यह कुश्चन आपके एक्जाम में आ जाए तो इस कुश्चन में इस टेबल से पहले क्या निकालना पड़ेगा आपको अब बोलिये इसका पूरा एक्सराइज करके क्या निकालना पड़ेगा अच्छा और इसको जब लिखेंगे तो किस तर लिखेंगे टेबल मे 1 1 1 0 1 9 5 2 2 5 7 8 3 2 4 9 1 4 2 9 ऐसे पहले आप इनका सम निकालेंगे डिवाइडर 4 करेंगे बाइचांस यह अगर आजाए तो नहीं आएगा छोड़ देना अगर आपसे यह कुश्चन आ जाए और आपसे कुश्चन पूचे अगर आपको बिल्कुल फेल हो रहे हैं और कुछ नहीं कर आए तब इसको करना बहुत नहीं नहीं फज जाएंगे आपका फज जाएंगे ठीक है लेकिन क्योंकि बुक में उसने एक्सराइस दे रखी है तो उसने पहला कुश्चन क्या निका हुआ है फाइंड दा इंडेक्स ऑफ सीजनल वरिएशन यूजिंग दा मैथड़ आप इसके बाद आपका क्या जाएगा फिर उसने बोला नाव डी सीजनलाइज और इसनल डेटा तो अगर मैं एक एक से एक्जम्पल लेता हूं कि क्वाटर थरीक का सीजनल इंडेक्स 96.3 आया है कि तो इस वाले डेटा को डी सीजनलाइज करें कि इंटू हंडेट रहे साइगा है चलो सुन आपका डी सीजनलाइज जो हमारा जो यह डेटा है हमारा यह सीजनल इंडेक्स यह है तो कैसे कर शूत 10568 अपॉन 96.3 इंटो 100 परसेंट 10974.03 1094 भी बोल से ठीक है अभी थोड़ा सा यूज हलकाल का समझ रहे होगा ठीक है अच्छा उसके बाद उसने क्या पूछा कि जो आपका DC's large value आएगा सारे डेटा का उसको क्या करना है plot trend और नहीं plot करने के बाद क्या करना है give your observation what is trend अब trend की बात आगए तो trend हमने पढ़ा था वहां पर क्या पढ़ा था why upon why upon why cap इस question में जो हमने अभी solve case में क्या होगा हमारा why कितना है 10568 और cap कितना है 10974 तो उसको आप निकालिए तो यह trend है आपका उसका ठीक है और trend आपका क्या है जो आपका estimated value है वो ज्यादा है और आपका अब आगे बोला इसने ट्राइटू फिट जो मेट्रिकल लाइन ऑफ ली सिस्क्वाइर इन कैल्कुएट डट्रेंड वेल्यूस तो जो मेट्रिकल लाइन से मतलब क्या हो क्या डिवाइस करना आपको प्लेस अप्लेस बीएक्स एप्लस भी एक्स जो में प्रेंड में पढ़ा था फिर क्या बलता है डिवाइड दीसलाइज डाटा वाइट रेंड वेल्यूस एन आइसोलेट बिजनस साइकल एन एर्रेग्लर कंपोनेंट ठीक है तो यहां पर एक और वाड यूज हो गया टेक कि नहीं सौट तंब सौट तंब क्या होता है कि सौट तंब में इमीडेटली लोवर और जो ग्रेटर वैली होती है उसको हटा के इमीडेटली आवरेज निकालते हैं कहां पर इनका यह इन फोर मेंसे इसमें से लोवर और हायर हटाके एवरेज निकाल दो तो सीड़े जो क्यूवन आएगा आपका उसी को यूज करने की बात बोलता हो एक कुश्चन हम करेंगे ऐसा जिसमें हम डारेट सौट तंब वाला यह कुश्चन देखिए 16 नंबर इस कुश्चन में आपका कैल्कुलेट सीजनल इंडेक्स बोला है यूज फोर क्वार्टर सेंटर्ड मोविंग एवरेज फोर क्वार्टर का सेंटर मोविंग एवरेज पूछ रहा है इसका मतलब क्या है सेंटर मोविंग एवरेज सेंटर मुविंग एवरेज सीधे सीधे वैल्यू लेलो इसमें वह लॉंग वाला मैथर्ड नहीं यूज करना आपको अब अब इसको कराएंगे एक दो कुश्यक्राइग और इसका जो सॉलिशन है ना आपके वहां पर दे रखा हमने कहां पर दे रखा है जो पीडियेफ में सॉलुशन दे रखा उसमें भी आप कंपेर करके देखेगा तो थोड़ा सा एक आइडिया तो लग रहा होगा आपको कि क्या करना है मैं तो अब हम बात करते हैं उस एर्रेगलर वैरियेशन की जो हमको आज सेखनी थी इसने कोर लिसन का मैठ़ड पढ़ा होगा उनके लिए यह आसान होगा जलो अब मुझे बताना है आपको यह क्या लिखा हुआ है मुझे रिखे खेपर बिते लिखा नच पर आफिए इस व्द्रहा पिषा cash क्या और हर्भ रो ुस्षय जान जाम बीसेंट्रों स्त ol रिखर वह क्या रिखा थे इसावचाल कि आता हम जो हुआ उस्पाली आज कितना था यहां पर देखिए कितना है 16 16 इस इस फॉर्मुले में 16 इंटू कि सीजनल इंडेक्स कितना है कितना निकल क्या आता देखिए 15.21 15.21 कुछ गलत हो रहा है हमारे में सब्सक्राइब करें अब लोग कर गया था लेकिन अभी आप लोग कन्विंस है नहीं है का निकाल में दो फिटीं पॉन्ती फइव का निकालो ऐस्टिंग फॉन्ती फइव का निकालो इस दिए फाइब का कवाटर फॉर सेवर तो त्वेंटी वन पॉइंट नाइन फॉर नाइन फॉर नाइन इतना समझ में आया अब आप देखे जरा सुनियेगा आपने जो टेबल बनाई है कौन सी टेबल इसका नाम क्या है इस लाइसे ठीक है नाव सेकेंड सेप्ट टू डेवलप दट्रेड लाइन ट्रेंड लाइन को आप जानते हैं कौन सी होती है यह होती है और यह कैसे क्रिएट होगी बहुत केरफुली सुनियेगा इस बात को आपके पास यह कितने डेटा दिख रहे हैं कि इस ट्वंटी डेटा को जो हमने ट्रेंड में प्रैक्टिस किया था हम ट्वंटी डेटा को कैसे लिखते हैं इसे लिखते हैं और यह सारे डेटा इनका एवरेज क्या होगा कि द्वाइड नहीं पुइंट नहीं कि अम यह तो इसन ना है ना कभी आभी ट्रेंट अवें पॉंट फैव और थीक यह थीकित आप फिर मवन माइनस तैन पॉइंट फाइव करेंगे कितना हो जाएगा 909 वो क्या करेंगे 22 कितना हो जाएगा 9019-20 यह हमारा क्या किया यह इस टाइम और उसके बाद हम क्या करेंगे एक्सक्वाइब य वाई हमारा कहाँ से उठाएगे यहां से टीक है फिर पूरा जो टेबल बनेगा उससे हमें क्या-क्या निकलेगा अब जोखे एक्सक्वाइब करना है सामेशन एक्सवाइब और एक्सवाइब का फॉर्मला क्या था सब्सक्राइब का वैल्यू क्या गया और एक वैल्यू क्या होगा तो यह दोनों वैल्यू को रिग्रेशन लाइन में रख देगा बनाएं तो रिग्रेशन लाइन बनेगा वाई इस इकल टू एक टिन प्लास पॉइंट वान सिक्स लिए बनेगा ठीक है बोलो यह काम उसने यहां किया वा देखो अब अब ही कई लोगों को नीद आने लग जा हुआ नहीं जहरव इंट्रेस्टिंग हुआ है यह सुरू कहा से हुआ सर इस संद्रेशन कोई बात नहीं यह सुरूआ का देबल 15.7 और टेबल 15.7 में कौन सा डेटा दिया हुआ है एक्च्वल एक्च्वल यह नि 1010 smaller चीश तो सेसे ब्रदेटिटॉ द्सक्रश्टा, ना व सस्क्राम दमारीर यह वैल्जू नहीं जो मेरा यह दिखी मोले संहें व मयारुने शाफिम सना लेगे acha बीपने पासद करनायाद दीखेल्गард को आप या दरे निकालने के लिए अपन या उपन वाइक के बात करें ना ने इडिफ और एक्स निकलने के लिए अंजरा सिंसे की लिए हमारा जो वैल्यू है वह जो एक्वेशन बना हमारे एक्वेशन बना क्या है एटीन प्लस यह बना है ना इटीन प्लस पॉइंट वन सिक्स इंटू एक्वेशन ना इसरी एक्वेशन से पहले सर और उपर थोड़ा से स्क्रॉल करिये सर सर यहां पर यह जो आप टेवल बना रहे थे जो में लिए थे हम लोग 10.5 इसमें वाई वह इसमें जो वाई लिया वाई ना वह भी यहीं लिया वाई जिससे हम यूज कर रहे हैं तो यह दी सिजनल आप मैं समझने पाई सरी एक मुझे लगता जो तो वाई हम लोग जो लेते हैं वो टेवल में एक्स का वैलू निकालने के बाद वाई वाला तो वह तो एक्चुल डाटा होता है वाई वाला सर नहीं नहीं अब हमारे लिए जो जो भी हमारी रिग्रिशन लाइन बन रही है न वो लाइन हमारी नीचे वाली टेवल से बन रही है यानि कि हमारी जो estimated line है estimated values है उन से बन रही है इस से बन रही है तो अच्छा अच्छा यह data हमरो वाई कितने जगह हमने इस table को prepare किया है old table से और अब हम जो भी analysis कर रहे हूं इसी table पर कर रहे है यह देखिए बदिदी ना modified means modified means यह दिए है आमें इस वाले में हाँ इस अभी तो से टेट लाइन आएगा भी नहीं अटो रबन में एक्टोल डेटा से स्टेट लाइन तो आता भी नहीं प्रबल्लिन एक्टोलिन बोला आपने कि जो actual data हो तो actual है आपको train line निकालना है तो आपको अपने actual data को estimated data में convert करना पड़ेगा तब निकलेगा जो आप पूस रहे थे modified means given है इसमें यह क्या है इसमें question में given है तुम पर है ठीक है जाद और थ्वासा देखते है यह हम लोगों ने पढ़ा था percentage of trade कैसे निकलता है कि actual value upon y cap यहाँ पर actual से मतलब है जो हमारा DCs value वो हमारे actual का काम कर रहा है क्योंकि हमने जो estimated निकाला है वो हमने इसी पर base निकाला हुआ है ठीक है आप आगे देखिए यहां देखिए गजरा यह जो 19 कैसे आया यह हमारा फस्ट रिकॉर्ड है यह हमारा कौंसा रिकॉर्ड है फस्ट और जिसका center point था वो कौंसा record था हमारा यहां यहां पर एक डाउट आप मत करिएगा क्या जब हम सीजनल कॉश्चन नहीं कर रहे थे तो हम एयर को एक पार्ट मान रहे थें यहां हमारा यह कितने पार्ट में है फोर तो हम इसकी कांटी वान टू थ्री फोर वाइव सिक्स सेवन एट नाइन टैन एलेवन ट्वैल ऐसे करेंगे ना तो हमारा मिट पॉइंट कहां आया 10.5 तो आप वन माइनस 10.5 करेंगे तो कितना आएगा नाइन पॉइंट पॉइंट इसका ट्रेंड निकाला ठीक है और आगे आते हैं सब्सक्राइब करेंगे नाइन पॉइंट फाइव कैसे आया था नाइन पॉइंट फाइव हमने इसके ट्वंटी जो सीजन थे ट्वंटी क्वाटर थे एक दो उनको नंबरिंग कर दिया अब यह सब कुस दिया होगा आपको आप से पूछ लेगा कि कोई एर में पर्टिक्लर प्वाटर पूछ लेगा वह पूछेगा थार्ड एर उफ कॉटर तो आपके पार डेटा फाइब यह का यह ना तो शिक्स एर का क्या होगा आपके वाइब ट्वेंटी टू ट्वेंटी टू ट्वेंटी ट्रीयर ट्वेंटी फोर यह सब और इस यहर का थर्ड कौन होगा तो अपकी सीरियल नंबर है वह आपकी यहां खतम होगी ना ट्वेंटी के बार और यह आपका कौन सा यह है सिक्स्ट यह का थार्ड क्वार्टर हो आप क्या करेंगे टेक ट्वन्टी थ्री माइनस सिंट पॉइंट पॉइंट पॉंट फाइव फाइव कितना हो जाएगा तो आप इस ब्रैकेट में एक्स का वैल्यू क्या लेंगे इसका मतलब 18 प्लस 0.16 इंटू 25 तो कितना अंसर आया 22 तो 22 यूनिट आपकी क्या है इस इस में इस ट्वंटी टू थाउजन्ट यूनिट एस्टीमेट हो गई अब वह पूस्ता है किसको क्या बना लो तो 22 कौंसा क्वाटर रहे हैं थार्ड क्वाटर थार्ड क्वाटर का सीजनल इंडेक्स कितना है यह तो दिया ही नहीं हुआ ना इसका ना दिया वाट शिस्टी वन पॉइंट वाट थार्ड कर नहीं कर नहीं पॉइंट जीरो पर आप कर रहे हैं इसका 23 वाले हैं आपको एक बात बार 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 यह बोल रहा हूं कि इस कोश्चन में बीच में से पार्टिसिपेट्स करा सकता है इसमें जो यह टेवल है इसको भी नहीं निकालेगा आपका जो सामने दिख रहा है वो क्या कहेगा आपको एक तो यह निकालेगा जो यहां दिया हुआ यह ट्रेंड लाइन और इसको आपने जब हमने वाला को लेशन वाला टॉपिक पड़ा था तो वहां भी सीखा था ट्रेंड लाइन वाला पड़ा था तो बी सीखा डिकरंशन वह तो ट्रेंड या आपको ये, यह आपको ट्रेंड लाइन इस मेठब से निकल वाली सब Examples अगर ट्रेंड लाइन आपको दे देगा सीजनल इंडेक्स दे देगा तो तो फिर आगे कुश्चन कुछ नहीं रहाता ना उतना टफ नहीं रहाता कि अधिक है इस वाले कुश्चन में आपने सीजनल इंडेक्स कितने आसानी से निकाला आपने आसानी से क्योंकि आपको गिविन था क्या गिविन था कि मोडिफाइड मींस मोडिफाइड मींस अगर आपको मोडिफाइड मींस गिविन है तब आपके लिए कुश्चन इजी हो सकता है ठीक है चलो एक शीज कर लो आप लोग सब लोग कि एर्थ एयर में क्वार्टर वन का निकाल दो गुश्ची वन पर टो था समझा दिये कहा से है कौन से यहर में से यहर में वाइं एंग इस क्वार्टर टू का विश्चन लाइज एस्टीमेशन निका लिए कर दो कर दो आप उस एक्वेशन में रखेंगे कौन सी 80 प्लास 0.16 इंटू 31 कितना येगा ये आपका वाई कैप आया है ठीक है और इसको आप सीजनलाइज करना है अपने क्वाटर टू का सीजनलाइज करना है क्वाटर टू का सीजनल इंडेक्स कितना है क्वाटर टू का 129.9 129.9 कितना आएगा 29.825 इस तरह से क्वाटर टू का दिया वाई पर यहां देखिए अग्वाटर टू का दिया वाईज श्क्रीण पर देखिए टू कितना है सेटी सेजनलाइज वैल कितना है 29.29 29.74 ना इस तरह यह जैसे टेवेल नंबर अपना 50.7 से लेकर जाके 58 पर खत्व शार एक अट जाता है मत्तब इस डाइग्राम से ले जाना चाहिए बताओ क्या चाहता है चुनिएगा इकानोमिस यह चाहता है कि आक्टूबर में कोरूनों के केस कितने होंगे कैसे बताएंगे आप लास्ट टूंटीवन के या टूंटीटू के जो कमिंग एर कमिंग एर टूंटीटू में लास्ट के डीटा को आप 12 से डिवाइट कर लेंगे क्या ने ने ऐसे नहीं ऐसा तो एक्दम पूरे इस तरह नहीं कर तो वही चलो अच्छा मान लिया सुनिए सुनिए मान लेते हैं कि आपने उसे कहा नहीं इतने तो नहीं होंगे आपने दो लाग बढ़ा दिये तो कौन मानेगा आपकी बात नहीं मानेंगे लेकिन अगर आप ये रेशियो टू मुविंग एवरेज मैथड निकालके सीजनल इंडेक्स निकालके तब आप उसकी वैलियो को बताएंगे तुम मानेगा ठीक है और चलो कोरूरा तो एक एबनॉर्मल कंडिशन है लेकिन जो आपकी सीजनल सेल्स होती है उसमें बहुत इफेक्टिव होता है और ये फोरकास्टिंग किस कौन से डेटा पर वेस्ट होती है इस्टोरिकल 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 डेटा पर डेज दे है न अच्छा आब इसका थोड़ा दस मिट का थिओरी रह गया उसे समझ लीजे इसे क्या लिखाबा कुशन में इर्रेगलर वेरिशन ठीक है फाइनल कॉंपोनेंट इस इर्रेगलर वेरिशन आफ्टर we have eliminated trained cyclical and seasonal variation from the time which we may still have unpredictable factor left अभी भी कुछ factor ऐसे होंगे जिनको हम हटा नहीं पाए तो उसी को हम irregular variation occurs over very short interval देखो यहां पर तीन question आपके clear हो गए cyclical में कौन सा होता है सीजनल में क्या होता है सीजनल में क्या होता है within one year within one year normally ठीक है और इधर बोला very short interval and follow random कुछ पता ही लगता कोरोन के लिए लिए अब कभी इदम सो बढ़ जा रहा है कभी घड जा रहा है we may not be able to isolate them mathematically हम उसको mathematically नहीं निकाल सकते हैं बट वी में isolate the causes for the same हमें यह ढूनना पड़ेगा ऐसा क्यों हो रहा है हमें यह तो मिल जाएगा कि ऐसा हो रहा है लेकिन ऐसा क्यों हो रहा है for example usually very cold winter in a region may increase electricity consumption wars may increase here तो हमें यह पतला लागा बहुत बहुत increase हो गया लेकिन हमें यह जानना क्यों हुआ we may not be able to identify all causes but over time these random variation tend to correct themselves तो इसमें बोला कि जो variation होते हैं यह धीर धीरे अपने आप सही करते हैं ठीक है example involving all four component of the time series यह जो नीचे वाला example है इसमें चारो component यूज किये हैं जरह मुझे बता सकते हो क्या क्या यूज किया इसने सबसे पहले क्या इसने यूज किया and line why इसने यह यूज किया इसने यह यूज किया अब इसे में यह कह रहा है involving और तो इस चारों चीजों को involve करके इसको solve कराया उसने और की का मतलब उसने क्या बटाया एक ट्रेड एस का मतलब सीजनल सी का मतलब तो यहां पर यह हमने इस कुश्चन को भी किया है ठीक अच्छा यहां पर तो इस ग्राफ को एनलाइज करते हैं ठीक है यह जो स्टेट लाइन है यह स्टेट लाइन क्या है अच्छा हमारा यह डेटा क्या है यह वाला जिख जिख वाला यह सर एक्च्छल डेटा है इसे वो एक्च्छल डेटा यह लिखावाय है अच्छा फिर हमारा एक डेटा यह वाला है एधिए इसको क्या बोला इपीस नो को अधर सेंटर्ड मुविंग एवरेज अब बोथ त्रेन और सेटलिक सैक्लिकल इसेंटर्ड मुविंग एवरेज एंटर्मोविंग एवरेज और वन टू थ्री फोर का सेंट या गया वन टू थ्री फोर का यह आ गया यह वन टू थ्री फोर का यह समझ मैंनी बार तो जब हम मुविंग एवरेज यूज करते हैं तो वो नियर टू नियर चलता है और इसका एक्जाम्पल में यहां दे सकता हूं आपको जब हमारा पिछला कुश्चन हुआ था यहां देखे गला यह जो कॉलम्न मर यह वाला है इस वाले में क्या हुआ आप देखिए बहुत स्मॉलर लार्जर वैरी लार्जर स्मॉलर इस चलता है यानि काफी वैरीशन है लेकिन इसको देखिए आप ज़रा यह पहले क्या हो रहा है 2000 प्लस चलता है फिर आप देखिए बिलोर 2000 आ गया फिर अगें 2000 प्लस दिख रहा है यानि किस तर से यह से मां सकते हैं कि 2000 फिर 1900 फिर 2000 दिख रहा है कि आया को समझ में अब और क्या है इसमें यह जो कैप वाली लाइन है उसी को उसने क्या बोला हुआ है कि इस इसनलाइज से बोलावा ना क्योंकि एस्टीमेटेट को ही हम इस इस नहीं ठीक है तो यह चारों चीज इसमें दिखा रहे हैं इसने यह वाला दर सबसे काप था कौन साला यह इस टॉपिक को आपको समझने के लिए बीच में जो स्टेप्स हैं उनकी इंपॉर्टेंस को समझना होगा ठीक है अगर आप सौटकट समझ रहे हैं तो और यह चप्टर तो मुझे लगता है आसान है अगर आपने समझ लिया तो सब्सक्राइब लास्ट में जो सारा चीज एक सांथ आ जा रहा है ना वह सारे वह इसलिए यह कंप्लेक्स लग रहा है आपको मैं इसका सॉलिशन दिखाता हूँ ठीक है एक आथ कुश्चन का सॉलिशन दिखाते हैं सायथ थोड़ा कंफर्ट जोन में आ जाए क्यूंकि मैं इस कुश्चन इस टॉपिक को आगे नहीं ले जाना चाहरा है झाल